Hello everyone, so good morning to all of you and welcome to logicpathshala. My name is Deepani Chauhan और आज हम एक करंट का टॉपिक लेके आए हैं जिसमें मैं आपको कराने वाली हूँ index 2021। बिल्कुल जो भी देखिए सूचकांक आए हैं जिसमें भारत की रैंकिंग दी जाती है और उसमें टॉप कंट्रीज़ हम लोगों को पढ़नी होती है कि इस इंडेक्स में टॉप कंट्री में कौन रहा। सो इन सभी को हम लोग यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। ऑल्सो मैं आप लोगों के लिए रिवीजन क्वेश्चंस भी रखे हैं लास्ट में, ताकि हम लोग ये भी आइडिया लगा सकें कि अगर क्वेश्चन बनेगा ना इस टॉपिक से तो कैसे बन सकता है। ठीक है, तो सारी चीज़ें यहाँ पर कवर अप कराई जाएंगी, लेकिन एक शर्त है, आप लोगों को वीडियो कंप्लीट देखनी होगी इसके लिए। ऑल्सो इस वीडियो का मैं आपको पीडीएफ शेयर कर दूंगी टेलीग्राम ग्रुप से, अगर आपने जल-, ज्वाइन नहीं किया हो तो जल्दी से जाएं, डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा। ऑल्सो आप लोग मुझे इंस्टा पर भी फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, तो सारी चीज़ों को आप लोग फॉलो करें एंड इसी तरीके से logicpathshala को जो आप लोग लव एंड सपोर्ट देते हैं वो आप लोग बनाए रखें। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं हम लोग इस आज के इम्पॉर्टेंट सेशन को। देखिए हमारे पास यहाँ पर इंडेक्स भी लिखी हुई है, तो आप लोगों को यहाँ पे इंडेक्स मिल जाएगी। यहाँ पे इंडिया की पोजीशन है, टॉप कंट्रीज है और अगर ये पब्लिकेशन भी है तो आप लोग इस पर भी थोड़ा सा ध्यान रखें। ठीक है, तो देखिए सबसे पहला हमारे पास क्या है, ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स। इसमें इंडिया की पोजीशन क्या रही है, सेवेंथ, और टॉप कंट्री में है मोजाम्बिक। ठीक है, और इसको जर्मन बॉच एक, आ, जो है वो इसके द्वारा पब्लिश किया गया है। ठीक है, थोड़ा बहुत अगर कोई ट्रिक बनेगी तो मैं आप लोगों को ज़रूर बताऊंगी। देखो क्लाइमेट के तो साथ साथ चलना होगा, मैंने क्या बोला, क्लाइमेट के साथ साथ चलना होगा, नहीं तो रिस्क बन जाएगा। ठीक है, ओके, नहीं तो रिस्क बन जाएगा अगर आप क्लाइमेट के साथ साथ नहीं चलोगे। ठीक है, तो ऐसे आप लोगों को याद हो जाएगा कि इंडिया की पोजीशन क्या है, सात यानी सेवन है। अगला देखो क्या है, क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स। इसमें इंडिया की पोजीशन रही है टेंथ नंबर की। अब आप ये सोचेंगे कि मैम ने कोई भी टॉप कंट्री क्यों नहीं रखी, क्योंकि इसमें कोई भी टॉप कंट्रीज़ की जो है वो रैंकिंग नहीं दी गई है। ठीक है, किसी भी कंट्री को फर्स्ट नंबर पर नहीं रखा गया है, बिकॉज ऐसी कोई कंट्री नहीं है जिसने क्लाइमेट चेंज पर लेकर, अ, अच्छे से मतलब पूरा परफॉर्म किया हो या फिर क्लाइमेट को लेकर कुछ अच्छा किया हो। मतलब अच्छा बहुत सारी कंट्रीज़ करती हैं बट ऐसा टॉप लेवल वाला काम नहीं किया। सो फर्स्ट नंबर पर कोई सी भी कंट्री नहीं रखी गई है। ठीक है, तो आप लोगों को इसमें इंडिया की पोजीशन याद रखनी है। आपने देखा होगा ना दस कदम, भैया क्लाइमेट चेंज अगर हो गया ना तो दस कदम निकल ही जाएगा। ठीक है, तो ऐसे आप लोग थोड़ा सा इसको याद रख सकते हैं। आगे देखो क्या है, Asia Pacific personalised health index, जिसमें एशिया की सॉरी इंडिया की पोजीशन रही है टेंथ और इसमें सिंगापुर ने टॉप किया है। इसको पब्लिश किया गया है by the Economist Intelligence Unit के द्वारा। ठीक है, तो इंसानों की जैसे हेल्थ के बारे में बात हो रही है, देखो पर्सनल हेल्थ तो दस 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 होती है ना हमारी फिंगर्स होती हैं टोटल, तो दस की दस फिंगर्स अच्छी रहेंगी, अच्छे से काम करेंगी, मतलब आपके समझ लो हेल्थ बहुत अच्छी है। कहते हैं ना पांच उंगली घी में है, तो हमारी तो दस की दस घी में है, ठीक है। और जब हेल्थ अच्छी रहती है तो गाना गाने का बहुत मन करता है, तो सिंग से क्या हो जाएगा, सिंगापुर हो जाएगा। तो छोटे मोटे tricks आप लोग कुछ भी बना सकते हो, आप लोगों को बस याद करना है किसी भी तरीके से, जो भी आपको बेटर लगे, ठीक है। आगे देखो क्या है, ग्लोबल इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स, उसमें इंडिया की पोजीशन है 121 नंबर की, 121, ठीक है। सो, और इसमें टॉप कंट्री है सिंगापुर और ये पब्लिश करी गई है बाय दी हेरिटेज फाउंडेशन के द्वारा, ठीक है। इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स से ध्यान रखिएगा 121वीं इसमें क्या है, इंडिया की पोजीशन रही है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो एक और एक मिलके दो बनता है, है ना, एक और एक मिलके दो बनता है। ऐसे ही हमारी इकोनॉमी तभी अच्छी होगी जब हम क्या कर सकें, एक तो फ्रीडम, हर किसी को थोड़ी बहुत फ्रीडम देनी चाहिए और ग्लोबली लेवल पे अच्छा होना चाहिए। मतलब एक एक करके सारे काम करोगे तो, तो दो बनेगा, एक एक से दो बनता है ना, और दो जब बन जाएगा तो हमारी इकोनॉमी अच्छी हो जाएगी। बस ऐसे ही आप लोग कुछ भी बना सकते हो, ठीक है। अब हंसना मत आप लोग इतना। अगला देखो क्या है, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स, इसमें इंडिया की पोजीशन है एटी फिफ्थ नंबर की और जापान का पासपोर्ट सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट है। देखो ये इंडेक्स क्या होती है, मतलब इस इंडेक्स से क्या होता है, अगर आपका पासपोर्ट कंट्री का पावरफुल रहेगा तो आपको दूसरी कंट्रीज में जाने के लिए वीज़ा की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो जापान का जो पासपोर्ट है ना वो सबसे पावरफुल पासपोर्ट है। आगे आती है इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स, ये वापस से आ गया है दोबारा से, बट कोई नहीं, हम लोग इसको स्किप कर देते हैं। नेक्स्ट है ह्यूमन फ्रीडम इंडेक्स, इसमें इंडिया की पोजीशन है 111 और इसमें टॉप कंट्री है न्यूजीलैंड। देखो एक एक करके हमें सभी को फ्रीडम देनी चाहिए, सभी ह्यूमंस को, तो एक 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 करके सभी को फ्रीडम मिलनी चाहिए। तो एक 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 से क्या बन जाएगा, 111 बन जाएगा। और आजकल तो नया ज़माना है तो नया से न्यूजीलैंड हो जाएगा, ठीक है, ऐसे याद कर सकते हैं इसको। नेक्स्ट देखो क्या है, ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में इंडिया की रैंक जो है वो फोर्थ नंबर की है, चौथे नंबर की है, ठीक है। तो और इसमें टॉप कंट्री कौन सी है, यूनाइटेड स्टेट्स। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है, इसमें इंडिया की अच्छी पोजीशन है फोर्थ नंबर की। अगला है वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स, इसमें इंडिया की इस बार की पोजीशन रही है 139 नंबर की और इसमें टॉप कंट्री कौन सी रही, फिनलैंड। लगातार चौथी बार फिनलैंड इसमें टॉप पोजीशन पर रहा है। Next is human development index 131 number की पोजीशन इंडिया की है और टॉप कंट्री कौन सी है, नॉर्वे, ठीक है। 131 पोजीशन किसकी है, इंडिया की है, ओके।
ये आपको ध्यान रखना है। Next is corruption perception index, जिसको हिंदी में बोलते हैं भ्रष्टाचार अवधारणा सूचकांक। इंडिया की पोजीशन 86 नंबर की टॉप कंट्रीज़ में आता है न्यूजीलैंड एंड डेनमार्क। और इसको रिलीज़ किसके द्वारा किया गया? ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने इसको रिलीज़ किया, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्या है, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम सूचकांक। हम जो अपनी मीडिया है, जो प्रेस है, उसको कितना फ्रीडम देते हैं, उसमें इंडिया की पोजीशन रही है 142 नंबर की। और टॉप कंट्री कौन सी है इसमें? नॉर्वे। प्रेस को कभी भी आप नोवे नोवे नहीं कह सकते, प्रेस तो क्वेश्चन बहुत पूछते हैं, 24 आवर्स काम करती है प्रेस, तो 24 को उल्टा कर दो 42 बन जाएगा, ठीक है। ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स में इंडिया की पोजीशन रही है एट्थ नंबर की और टॉप कंट्री है अफगानिस्तान। इसको पब्लिश किया गया है institute for economic and peace ने इसको पब्लिश किया है। अब थोड़े रिवीजन क्वेश्चंस देखते हैं। मैंने इसमें आप लोगों को कुछ अलग तरह के क्वेश्चंस भी रखे हुए हैं, तो इन रिवीजन क्वेश्चंस को ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो global climate change performance index में भारत की पोजीशन क्या रही है, तो क्या रही है जल्दी से आंसर, बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। बताया था ना कि अगर क्लाइमेट चेंज हो गया तो सारा का सारा दस कदम हमारा निकल जाएगा, ठीक है। ऐसे हम लोग इसको याद कर सकते हैं। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट जिसमें फिनलैंड ने टॉप किया है, इंडिया की पोजीशन इसमें मतलब इसमें प्रथम स्थान किसका है, फिनलैंड का। और इंडिया की पोजीशन अगर पूछी गई तो वन थर्टी नाइन्थ नंबर की इंडिया की पोजीशन है, ये आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है। तो इम्पॉर्टेंट देखो इंडेक्स में बस यही होता है, एक तो इंडिया की पोजीशन और टॉप कंट्री। उसके बाद आती है इंडिया की रैंक बतानी है इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स। मैंने बताया था ना एक एक मिला के क्या बनता है, दो, और एक एक दो जब बन जाएगा तो इंडिया की पोजीशन अच्छी हो जाएगी। सो बस यहाँ पर इंडिया की पोजीशन क्या हो जाएगी, 121 हो जाएगी। और इसमें सिंगापुर ने टॉप किया है। अगर हमसे टॉप कंट्री पूछ ली जाएगी तो आंसर हो जाएगा सिंगापुर। और अमेरिका का थिंक टैंक है द हेरिटेज फाउंडेशन, उसने इसको रिलीज़ किया है। नेक्स्ट इज कौन से देश ने 2021 में कौन सी कंट्री ने विश्व का सबसे फास्टेस्ट सुपर कंप्यूटर लॉन्च किया, ऐसे भी क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। तो सुपर कंप्यूटर सबसे फास्टेस्ट लॉन्च किया है जापान ने, ये आप लोग को ध्यान रखना है। और अगर सुपर कंप्यूटर का नाम पूछ लिया तो उसका नाम क्या है, फुगाकू। ऐसे ही आपको ध्यान रखना है, जापान की, जापान के फुगाकू नाम है उस सुपर कंप्यूटर का, जो कि सबसे फास्टेस्ट कंप्यूटर है। अगला देखो फीफा की पोजीशन जो बिल्कुल लेटेस्ट पोजीशन है उसमें इंडिया की रैंक क्या है इस बार की, तो बिल्कुल अच्छे से ध्यान रखिएगा। इस बार इंडिया की जो रैंक आई है वो 104 है, इससे पहले 106 थी, लेकिन हमको बिल्कुल लेटेस्ट बतानी है। और एक तो इसमें टॉप कंट्री पूछेंगे तो टॉप कंट्री इसमें कौन सी रही है, बेल्जियम रही है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। इसलिए मैंने आप लोगों से बोला था कि रिवीजन क्वेश्चंस को छोड़ना मत, कुछ अलग से क्वेश्चंस मिलेंगे आपको।
अगला है देखो 2021 में जो डेमोक्रेसी इंडेक्स यानी लोकतंत्र सूचकांक जारी किया गया उसमें इंडिया की रैंक बतानी है। सो इसमें फिफ्टी थर्ड नंबर पर रहा है इंडिया और डेमोक्रेसी इंडेक्स में टॉप कंट्री जो रही है वो नॉर्वे है और इसको रिलीज़ किया गया है by the economic intelligence unit के द्वारा। ठीक है, ध्यान रखेंगे बिल्कुल हर चीज़। अगला देखो क्या है, इंडिया की रैंक बतानी है वर्ल्ड स्टारवेशन इंडेक्स यानी विश्व भुखमरी सूचकांक में। तो इसमें इंडिया की रैंक क्या रही है, नाइन्टी फोर्थ नंबर की। सूडान भी नाइन्टी फोर्थ नंबर पे रहा भारत के साथ और इसमें बेलारूस जो है वो टॉप कंट्री रही है। ये जो रिलीज़ करी गई है वो रिलीज़ करी गई है वेल्ट हंगर के द्वारा जो है वो इसको रिलीज़ किया गया है वर्ल्ड स्टारवेशन इंडेक्स को। 94 नंबर की भारत की पोजीशन है। अगला है कोविड वायरस परफॉर्मेंस इंडेक्स में भारत की पोजीशन क्या है, मतलब भारत ने कितने अच्छे से कोविड के दौरान अपनी परफॉर्मेंस रखी या इन सारी चीज़ों को लेकर रैंक तैयार करी गई, जिसमें इंडिया की पोजीशन बतानी है हमें। तो एटी सिक्स्थ नंबर पे रही है इंडिया और इसमें सबसे अच्छा परफॉर्मेंस किया है न्यूजीलैंड और वियतनाम ने। न्यूजीलैंड और वियतनाम इसमें टॉप कंट्री रही है और ब्राज़ील रही है इसमें बिल्कुल बॉटम पे। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। इसको रिलीज़ किसके द्वारा किया गया, तो ऑस्ट्रेलिया का एक इंस्टीट्यूट है जिसका नेम है लोवी इंस्टीट्यूट, उसके द्वारा इस इंडेक्स को लॉन्च किया गया। ठीक है, तो ये थे आज की हमारी वीडियो जिसमें हम लोगों ने इंडेक्स पढ़े और इंडेक्स से रिलेटेड कैसे क्वेश्चंस बन सकते हैं उन सारी चीज़ों को कवर अप किया। आई होप सो वीडियो पसंद आई होगी एंड पसंद आए तो कमेंट ज़रूर करिएगा और नेक्स्ट ऐसे ही कुछ इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ मैं मिलूंगी आप लोगों से अगली वीडियो में। Thank you for watching this video.